प्यारे विद्यार्थियों, हम देख रहे हैं जो आपका इंग्लिश कोर का पेपर हुआ है, इसके एमसीक्यू के आंसर्स। तो फटाफट इसके आंसर्स देख लेते हैं। जिस स्टूडेंट ने पेपर भेजा है काफ़ी ठीक ठाक सा भेजा है और इसके हम आभारी हैं। यहाँ पर आपका, यहाँ पर साइकोलॉजिस्ट एंड न्यूरोलॉजिस्ट के बारे में एक पैसेज दिया गया है। इस पैसेज को पढ़ने के बाद में इसके आंसर्स आपको देने थे। तो आपके पास, सभी के पास ये पैसेज है, आप देख सकते हैं। मैं वीडियो को एक सेकंड के लिए रोक देता हूँ और दूसरा पैसेज यहाँ से स्टार्ट है और तीसरा लाइन जो है आगे स्टार्ट है, जो कि यहाँ से स्टार्ट है। तो इस तरह से ये आपका पैसेज है जिसके आपको आंसर्स बताने हैं। तो ये पूरा पैसेज आपने पढ़ लिया होगा, आपने देख लिया होगा। फटाफट अब हम इसके आंसर्स को देखते हैं। पहला क्वेश्चन जो है इसमें क्या पूछा गया है, what happen when children learn to write by hand. तो what happens when children learn to write by hand, write by hand यानी कि क्या होता है जब वो हाथ से लिखना जो है जानते करते हैं, सीखते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिटेन इंफॉर्मेशन। तो उनको क्या मिल जाती है, उनको इंफॉर्मेशन गेन करते हैं वो, रिटेन इंफॉर्मेशन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में सेकंड के बाद में, अरे सॉरी, सेकंड ऑप्शन इसका हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन में जो है what is the reaction of the brain when a person writes. तो इसमें ब्रेन का रिएक्शन क्या होता है, ट्रिगर्स एंड एक्टिविटी, हमेशा ट्रिगर करता है किसी न किसी एक एक्टिविटी को, ठीक है। इसके बाद में पैसेज में सारे आंसर्स दिए गए हैं, आपने अगर पैसेज ढंग से पढ़ा है तो आपको आंसर मिलेगा। Which part of brain area gets activated when a person draws free hand. जब फ्री हैंड एक पर्सन ड्रॉ करता है तो कौन सा एरिया जो है एक्टिवेटेड हो जाता है, तो रीडिंग एंड राइटिंग एरिया जो है एक्टिवेटेड हो जाता है। सेकंड ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा, पैसेज में आपको ये आंसर मिलेगा। Which mode help children perform better in competitions. तो कौन सा मोड जो है वो आपको बता, चिल्ड्रन को जो है बेटर परफॉर्म करने के लिए आ, मतलब वो करता है, आज़ादी देता है या फिर बोल सकते हैं हेल्प करता है कंपटीशंस में। तो कौन सा आंसर हो जाएगा आपका, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा write by hand. Second option जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, राइट बाय हैंड। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, what is the advantage of taking down notes by hand. हाथ से नोट्स उतारने में क्या एडवांटेज होता है ये आपको बताना है। तो स्टूडेंट लर्न बेटर, तो यहाँ पर जो है फर्स्ट ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन है, what happens in laboratory setting and classrooms. तो लेबोरेटरी सेटिंग्स में और क्लासरूम्स में जो है क्या होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा students process contents and reframe it. Second option जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है आपका सातवां, which of the of the given word means the same as exhibited in para three. Paragraph three में आप देखेंगे एग्जिबिटेड का मीन जो है आपको सही निकालना है, तो इसका मीन जो सही निकलेगा वो होता है डेमोन्स्ट्रेटेड। तो आपका सेकंड ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। डेमोन्स्ट्रेटेड मतलब प्रदर्शन करना, एग्जीबिशन मतलब ही प्रदर्शन, डेमोन्स्ट्रेट मतलब ही प्रदर्शन, दोनों ही प्रदर्शन चीजें हैं। यहाँ पर रीड करना है पैसेज को और इस पैसेज को कल्पना चावला का पैसेज दिया गया है, इसको पढ़ने के बाद में आपको आंसर्स देने हैं। यहाँ पर जो है ये पूरा का पूरा जो पैसेज है इसमें पहला क्वेश्चन जो है आठवां, Who was Kalpana Chawla? तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपके सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव जो इससे पहले पेपर हुए हैं उनको सॉल्व कर दिया है और इन पेपर्स के सॉल्यूशंस कंटिन्यू जारी हैं। बाकी आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हमने जो सॉल्व करके डाले हैं और जो इंपॉर्टेंट वीडियोस जो आपके लिए लाई जा रही हैं सीरीज 40 के नाम से और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाले जा रहे हैं उनको जरूर देख लेना। सारे क्वेश्चंस जितने करा रहा हूँ इसमें से आपको एग्जाम में देखने को मिल रहा है और आपके मॉडल पेपर में से भी काफ़ी जगह से आ रहे हैं। हर पेपर में नहीं कहूँगा लेकिन कुछ पेपरों में आ रहा है, जैसे इलेक्टिव में पेपर में आया था आपके, इस तरह से आपके पेपर्स में आ रहे हैं। तो ध्यान रखना है आपको, जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज दे रहे हैं उसमें से तो बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो उन क्वेश्चंस को जरूर पढ़ लीजिए क्योंकि आपका जो एग्जाम है वो सीबीएसई का फॉलो कर रहा है, सीबीएसई को फॉलो कर रहा है, तो सीबीएसई का जो फॉलो है वही आपको एग्जाम में मिलेगा देखने को। तो आठवां क्वेश्चन है हु वाज कल्पना चावला। तो सभी को पता है कल्पना चावला कौन है, तो एस्ट्रोनॉट है, वो अंतरिक्ष यात्री हैं। उसके बाद में which, from which college did she obtain her degree in aeronautical engineering, कौन से जो है कॉलेज से उसने एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग करी थी, तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज पीईसी से। तो थर्ड ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो है what was the name of the space shuttle on which she was flying, तो वो कौन से स्पेस शटल से फ्लाइंग कर रही थी, तो आंसर हो जाएगा कोलंबिया। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। पैसेज में सब लिखा है। Kalpana Chawla was born in, Kalpana Chawla कहाँ बॉर्न हुई, तो वो अपने हरियाणा की थी, तो कहाँ पे है ये, इंडिया में है, और इंडिया कहाँ पे है तो आपको पता ही है, हमारा देश है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बारहवां, बारहवें में आपसे पूछा गया है NASA selected Chawla as astronaut in, कौन से सन में नासा ने सेलेक्ट किया चावला को, तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो 1994, ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पे, in note making we should avoid, हमें क्या अवॉइड करना है नोट मेकिंग में, तो हमने आपको बहुत बार नोट मेकिंग भी कराया हुआ है, आपने अगर वीडियोस वो देखे होंगे काफ़ी समय पहले की, तो उसमें हम अवॉइड क्या करते हैं, तो उसमें हम अवॉइड करते हैं लॉन्ग सेंटेंसेस को। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। ये समरी शुड कंटेन, ये समरी क्या कंटेन करना चाहिए, तो major points of original text, केवल मेजर पॉइंट्स को कंटेन करना चाहिए। फोर्थ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है आपका पंद्रह number, what is written on the top of a notice, notice के टॉप पे क्या लिखा जाता है ये आपको बताना है। यहाँ पर पंद्रहवां क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन, सेकंड ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद है सोलहवां question, where is the solution place in a notice, तो यहाँ पर सॉल्यूशन पूछ रहा है कि नोटिस में कहाँ सॉल्यूशन लगाते हैं, तो नोटिस में जो है solution, there is no writing of solution in notice, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, there is no need to write solution in a notice, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which of the following is the most suitable way To start the body of a notice, तो कौन सा सुटेबल वे है यहाँ पर जो दिया गया है, इसमें से कौन सा सुटेबल वे रहेगा? तो दिस इज टू इन्फॉर्म, ये हम हमेशा लिखते हैं, ये सबसे सुटेबल वे होता है, हम दूसरों को सूचित करने के लिए लिखते हैं। तो how do you begin writing a complaint letter, ये कंप्लेंट लेटर आप लिखना कैसे प्रारंभ करेंगे, तो कैसे लिखेंगे, क्या स्टार्ट करेंगे आप लिखना, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा begin with details of, of what happen, क्या हुआ उसके डिटेल्स के साथ हम स्टार्ट करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया what is written at the beginning of an article, article के बिगिनिंग पे क्या लिखा होता है, तो सभी ने सही किया होगा, क्या होता है, टाइटल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the most suitable salutation for letters to editors, letter to editor लिखते हैं तो हम सैल्यूशन का किसका उपयोग करते हैं सबसे ज़्यादा इनमें से, तो सबसे ज़्यादा हम जो उपयोग करते हैं वो कौन सा है, तो सर या मैडम करते हैं, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Who sat on the back benches of the last French classes, तो कौन बैठता है लास्ट बेंचेस ऑफ क्लासेस के, जो है अभी मैंने आपको ये क्वेश्चन करवाया हुआ, अगर आपको याद होगा तो अच्छी बात है। तो हमारा आंसर हो जाएगा villagers, the villagers, third option जो है करेक्ट हो जाएगा। कौन बैठता है बेंचेस पे, लास्ट बेंचेस पे फ्रेंच क्लासेस में, तो विलेजर्स बैठते हैं, तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया what is, what is the setting of the last lesson, तो यहाँ पर लास्ट लेसन का सेटिंग क्या है, मतलब क्या है लास्ट लेसन में, तो यहाँ पर जो है इसका सेटिंग आपको देखने पड़ेगा, जो आंसर आ जाएगा हमारा, अ, स-, स-, 22 का the Franco Persian war, first option जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है Saheb's muttering and looking away suggested his, तो उसका क्या स-, साहेब का मटरिंग और लुकिंग, मतलब उसका मटरिंग और लुकिंग अवे दूसरी जगह देखना क्या सजेस्ट करता है, तो ट्वेंटी थर्ड का आंसर क्या हो जाएगा, शाइनेस, उसका जो है शर्म, शर्माना पस-, जो है प्रकट करता है, सजेस्ट करता है। इसके बाद जो है आपका next, who, who do, who do you think Saheb is referring to as they in the sentence given below, तो इसमें दे किसको रेफर कर रहे हैं साहेब के हिसाब से, who do you think Saheb is referring to as they, तो दे किसको बोल रहा है साहेब इसमें, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका द ऑफिशियल्स। ऑफिशियल्स क्यों, क्योंकि यहाँ when they will winning one I will go, तो यहाँ पर जो है विल कौन कर सकता है, तो ऑफिशियल कर सकते हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। Who insist on being his own master, तो कौन इंसिस्ट करता है अपने मास्टर बनने के लिए, 25 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मुकेश, तो यहाँ पर जो है सेकंड ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 26 नंबर जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं, what make the city Firozabad, तो मैंने आपको ये क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंस करवाए हैं, आपने पता नहीं करे कि नहीं करे। ग्लास बैंगल सेकंड जो ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। 27वां deep water is an expert taken from, तो यहाँ पर एक्सपर्ट कहाँ से लिया गया है, deep water, deep water is an ex excerpt taken from, तो कहाँ से लिया गया है ये आपको बताना है। तो लाइफ ऑफ जो है ये आपको of, of man and mountain से लिया गया है, तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? सत्ताईसवें में सेकंड ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑफ मैन एंड माउंटेन से लिया गया डीप वाटर। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, इसमें पूछा गया why did Douglas go to swim at Lake Wentworth, किस लिए वेंटवर्थ के लेक में वो गया था? टू नो, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? मैंने ये क्वेश्चंस बहुत बार कराया है, अगर आप लोग करते हैं तो अच्छी बात है। तो to know more sure that he had overcome his fear of drowning in water, तो अपने डूबने के डर से पूरी तरह बाहर निकलने के लिए। चौथा ऑप्शन जो इसमें करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है आपका रीड करना एक्सट्रैक्ट को और उसके आंसर्स देने हैं। 29 नंबर है आपसे पूछा गया who is the poet of the given extract, तो पाब्लो नेरुदा जो है इसके एक्सट्रैक्ट के जो है इस एक्सट्रैक्ट के रचयिता हैं। इसके बाद में 30 नंबर है what does the poet expect in the fisher, fish, accept the fisherman to do, fisherman से क्या एक्सपेक्ट करता है पोएट, क्या चाहता है वो, तो इसका आंसर हो जाएगा not to harm the whales, first option जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 31, the man gathering salt would look at the, at his, the man gathering salt would look at his, तो जब मैन गैदरिंग करते थे साल्ट को तो वुड लुक एट हिज कैसा हो जाएगा, तो उसको, उसको मतलब आपको कैसा उसका लगेगा, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका थर्टी फर्स्ट का कौन सा आंसर हो जाएगा, हर्ट हैंड्स, तो यहाँ पर सेकंड जो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा थर्टी फर्स्ट का। इसके बाद जो है नेक्स्ट, तो यहाँ पे man gathering the salt would look at his hurt hands, वो कहाँ देखते हैं, तो अपने हर्ट हैंड यानी कि जो उनका चोट लगा हुआ हिस्सा है उस पर देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो है आपका 32 number, where was the poet Kamala Das driving to, तो कमला दास पोएट कहाँ ड्राइविंग कर रहे थे, कवि कमला दास कहाँ ड्राइव, कहाँ के लिए ड्राइविंग कर रहे थे ये आपको बताना है, तो कोचीन एयरपोर्ट के लिए, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Who was sitting beside the poet Kamala Das, Kamala Das के पीछे कौन बैठा हुआ था ये बताना है, तो हर मदर बैठी थी, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 34, who sits at the back of the dim class, तो डिम क्लास में बैक में कौन बैठा है, पीछे कौन बैठता है, तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए टाल गर्ल, तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है आपका 34 का करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, sorry a sweet and young child, first option जो है ये करेक्ट हो जाएगा, sorry by mistake, my mistake, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो है करेक्ट होगा, a sweet and young child, क्या होगा 34 का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है how can visitors help the poor children, तो विजिटर्स कैसे पुअर चिल्ड्रंस का हेल्प करते हैं, तो by fighting against the inequalities and injustice, third वाला जो है वो सही हो जाएगा, फाइटिंग अगेंस्ट इनइक्वलिटी इनजस्टिस, और जो है पक्षपात और, अ, जो भेदभाव करने के, के लिए जो है वो संघर्ष करके या उनके बदले उनके उन लड़के, तो यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा 35 नंबर में। चौ-, 36 नंबर जो है आपका इसमें name the Name of the program that takes high school student to the end of the earth is तो आपको बताया था मैंने, बहुत बड़ा प्रोग्राम है, इसके बारे में मैंने वीडियो कल रात को ही डाल दिया था। तो student on ice fourth option जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। आपने अच्छी तरह से पढ़ा होगा ये क्वेश्चन और ये स्टूडेंट ऑफ़ आइस बहुत बड़ा प्रोग्राम है। उसके बाद में आते हैं सैंतीस नंबर पे। सैंतीस नंबर में पूछा गया है how many time zones did the writer cross during the journey to the Antarctica तो कितने टाइम्स जोन को जो है उसने क्रॉस किया जर्नी जब उसने अंटार्कटिका को किया था तो 37 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नाइन टाइम जोन्स तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं 38 नंबर पे। 38 नंबर में पूछा गया let tigers beware I who said this sorry I नहीं है, यहाँ पर ये ऐसा दिख रहा है, ये आपका जो है टैग है, ठीक है? तो यहाँ पर जो है आपका let tigers beware who said that तो यहाँ पर इसने ये जो line let tiger be aware इसने किसने कहा था, ये आपको बताना है। तो 38 का जो आंसर हो जाएगा द प्रिंस जा जुंग जुंग बहादुर ने। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा 38 का। 39 जो है आपका इसमें पूछा गया है how many rings did Maharaja send to British officers good officers good lady तो गुड लेडी के लिए कितने रिंग्स भेजे थे? 39 का क्या आंसर हो जाएगा आपके हिसाब से? तो यहाँ आंसर हो जाएगा 50 तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। और अंतिम क्वेश्चन है Sadao went to America to learn Sadao क्या करने गया था अमेरिका? तो आपको अच्छे तरह से पता है सर्जरी एंड मेडिसिन लर्न करने के लिए। डॉक्टर सदाव तभी लगा था, उसका नाम के आगे डॉक्टर लगा था। तो चालीस क्वेश्चन आपने देखे। इसके अलावा जो है आपके सब्जेक्ट और भी सॉल्व किए जा रहे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज धड़ाधड़ चल रही है। आप जो है हमेशा डिस्क्रिप्शन बॉक्स या वीडियो के एंड में जो प्ले लिस्ट मिलती है इसको जरूर देखें। हमेशा आपको जो है सॉल्यूशंस मिलेंगे और इस चैनल पे जो चीज़ मिलती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। Thank you very much, have a good day. अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।